कैंसर का इलाज हुआ अब पेनलेस और ऐसा संभव हुआ साइबर नाइफ सेविन से देश की पहली साइबर नाइफ सेविन मेरट के मवाला रोड इस्थित वारेंटेस कैंसर हॉस्पिटल में मरीजों की सुविधा के लिए स्थापित की गई है Raul Gandhi ji Thank you Speaker sir for allowing me to speak on the budget 2024 budget 2024 in my last speech I spoke about some concepts, religious concepts श्रफुची हो फ्राइमस्ट इसके वीर्ट शुब्स बेहिंड इस्ट कर देटी रफिह यह विजिए गैजिस वीजिए को डिक जानी इसका लिस नहीं कोसी जानी थे अथिंगत अशुब्स यह व्पोर्ण इसका और शुब्स जार शुब्सें प्रॉप्स इतला हैं जाएं में नहीं चाप्सुलेट इन प्राहष को तराव मत थ्यास। चैक्ट इन अंडिया बें धुपर्सिल्ण इडिया अभे मुद्रा थे क्पीछाइड जिस नोटेशन आइंसा एं एंड आफ़ेश्नेंश्छ एंडियर्सन। आवेडेश्से लिए इवेड बेडियर्स। in India. There is an atmosphere of fear, at the Durkham Hall in Hindustan, and that fear has pervaded every aspect of our country. My friends are smiling but they are also scared. . They are scared. . . The problem is, sir, in the BJP, in the BJP, only one man is allowed to dream to be Prime Minister. If the Defence Minister decides he wants to be Prime Minister, there is a big problem. There is fear. So, this fear has been spread throughout the country. And the question I was asking myself was, why is this fear spreading so deeply? Why is it that my friends in the BJP are terrified? The ministers are terrified, the farmers of India are terrified, workers, youngsters. And I, I have thought about this, and I propose one answer. मैं प्रपोज करता हूँ आज. Speaker, sir, हजारों साल पहले हर्याना में, कुरुक्षेत्र में, एक युवा को, अभिमन्यों को, छे लोगों ने, चक्रव्यू में मारा था. चक्रव्यू में फसा कर मारा था. सर, चक्रव्यू के अंदर, डर होता है, हिंसा होती है, और अभिमन्यों को, चक्रव्यू में फसा कर, ट्रैप करकर, छे लोगों ने मारा. मैंने, चक्रव्यू के बारे में थोड़ी रिसेर्च की और पता लगा, कि चक्रव्यू का एक दूसरा नाम होता है, पड्मव्यू, मतलब लोटस फर्मिशन. तो जो चक्रव्यू होता है, स्पीकर सर, वो लोटस के शेप में होता है, कमल के फूल के शेप में होता है. 21 सदी में सर, एक नया चक्रव्यू तियार हुआ है. स्पीकर सर, वो भी लोटस की शेप में है सर, और उसका चिन प्रधान मंत्री जी अपनी च्छाती पर लगा के चलते है. सर, जो अभी मन्यू के साथ किया गया था, जो अभी मन्यू को चक्रव्यू में फसाया गया था, वो ही हिंदुस्तान के साथ किया गया है. हिंदुस्तान के युवाओं के साथ, हिंदुस्तान के किसानों के साथ, हमारी माताओं भेनों के साथ, स्मॉल बिजनेसेस के साथ मीडियम साइज बिजनेस के से सर अभिमन्यू को छे लोगों ने मारा था उनके नाम दुरोनचारिया, करना, क्रिपचारिया, क्रितवर्मा, अश्वतामा और शकुनी सर आज भी चक्रिव्यू के बीच में छे लोग हैं सर चक्रिव्यू के बिल्कुल सेंटर में, चक्रिव्यू में हजारों लोग होते हैं सर, मगर उसके बिल्कुल सेंटर में छे लोग कंट्रोल करते हैं तो जैसे उस टाइम छे लोग कंट्रोल करते थे वैसे आज भी छे लोग कंट्रोल कर रहे हैं आपके कई माने सदेशों ने यहां पर मुझे लिकल कर दिया है कि जो मान्य सदश्य सदश्य का सदश्य नहीं है उसका नाम नीले आपने लिख के दिया है। पर मेरिदेंगे रियुक्ते वहां हो भाले में अगर आपका इस लिकसा कॉरतिक आए अन्सै का और अधानिय अंबानी का नाम इस लिस्त देता हूं धिर मांने सहल्ट ऐसा का नियम प्रग्राव्द से अगर आप्षो चालता हैं प्रश्वराइब थाव्यज आप आप समझाएब एक आप समझाएब रहा है आप सेकर साहएब तो सबस्ट आपड़ है समेकर देखिए हैं इस नहीं हैं तो समस्ट पाड़। the idea of monopoly capital that two people should be allowed to own the entire Indian wealth so one element of the Chakraviu is coming from the concentration of financial power the second element sir main budget ko explain kar rao sir so one one element is financial power the second element is the institutions the agencies CBI ED income tax department of this nation and the third is the political executive because sir these three together are at the heart of the Chakraviu and they have devastated this country because of my expectation was that this budget would weaken the power of this Chakraviu that this budget would help the farmers of this country would help the youth of this country would help the laborers the small businesses of this country but what I have seen as that this budget the sole aim of this budget is ki jo niyat hai it is to it is to strengthen this framework the framework of big business monopoly business the framework of a political monopoly that destroys the democratic structure and finally the framework of what one can call the deep state or the agencies and the result of this has been the first the first the first the first the first work this Chakraviu nne kya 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 joh hindustan ko rozgaar deethe hain small and medium businesses hain small and medium businesses hain joh koronu yuvao ko rozgaar defi income tax tse website at kya kya krach veinti 97 brings in lotus stock have come back to kya Ziti और इस टाक्स टेरिजुम को रोकने के लिए बज़िट में आपने कुछ नहीं किया है तो टाक्स टेरिजम के कारण और ये जो आपकी नीतियां हैं जो आपने कोवेट के समय बड़े बिसनेस' की मदद की और जो स्मॉल और मीडियम बिसनेसस थे उनको खतम है उसके कारण आज हिंदुस्तान के युवाओं को रोजगार नहीं मिल सकता है बिलकुल एक युवा को रोजगार नहीं मिल सकता है अब फाइनांस मिनिस्टर बैठी है अब युवाओं के लिए आपने क्या किया बजट में आपने इंटर्शिप प्रोग्राम की बात करी और ये शायद एक मजाख है क्योंकि आपने कहा कि इंटर्शिप प्रोग्राम सिरफ हिंदुस्तान की 500 सबसे बड़ी कंपनियों में होगा और 99% जो हमारे युवा हैं उनको इस इंटर्शिप प्रोग्राम से कुछ लेना देना ने कोई फाइदा नहीं होने वाला है तो आपने पहले टांग तोड़ दी और उसके उपर आप बैंडेट लगाने की कोशिश करना है मेन मुद्धा आज युवाओं का एक्जाम पेपर लीख है जहां भी हम जाते हैं आपने बेरोजगारी का चक्रवीव बना दिया इनके लिए और जहां भी हम जाते हैं वो कहते हैं देखिए बेरोजगारी है मगर पेपर लीख भी होता है तो आपने एक סाइट पेपर लीक चक्र विए, दूसरी साइट वेरोजगारी चक्र विए. पेपर लीक मैं आपको बताता हूँ, दस साल में सतर बार हुआ है, अगर आप जानना चाहते हैं, दस साल में सतर बार हुआ है. तो! सर तो सर तो पेपर लीक के बारे में फाइनांस मिनिस्टर ने बजट में एक शब्द नहीं कहा है युवाओं के लिए पेपर लीक सबसे जरुरी मुद्दा है उन्होंने एक शब्द नहीं कहा है पेपर लीक के बारे में एक बार उन्होंने पेपर लिख नहीं कहा और उल्टा उल्टा जो एजुकेशन बजट में पैसा देना चाहिए था वो आपने 20 साल में सबसे कम पैसा दिया है 2.5% और बजट इस गॉन तो एजुकेशन सर दूसरी तरफ दूसरी तरफ आपने सर दूसरी तरफ पहली बार सेना के जवानों को आपने अगनिवीर के चक्रवियू में फसाया इस बजट में अगनिवीरों के पैसा देने की बात आती है तो बजट में आपको एक रुपिया नहीं दिखाई देता उनकी पैंशन के लिए एक रुपिया आपने नहीं दिया तो उनको आपने अगनिवीर के चक्रवियू में फसाया उसके बाद सर जो अंदाता है वो चक्रवियू से निकलने के लिए आपके चक्रवियू से निकलने के लिए जो आपने बनाया तीन काले कानून जबीन अधिकरन बिल को आपने कमजोर किया उनको आप सही दाम नहीं देते हो इस चक्रवियू से निकलने के लिए उन्होंने आप से सिरफ एक चीज मांगी है दो चीजे नहीं मांगी है उन्होंने कहा है कि हमें लीगल गैरेंटीड एमेस्टी डेड़ आप ने उनको बोटर पर बंद कर दिया रोक दिया आज तक रोट बंद है आप उनसे बात करने को तियार नहीं है वो यहां आए मुझसे मिलने आए आप उनको अंदर नहीं आने देरें मानने सदशे आप सदन में असत्य नहीं के आप वह जब एक उलिए आप उनको आप ऊप उनको फार इस नहीं है आप उनको आप उनको तरह आप उनको इस अ कि अ जो मुझे एक सब्सक्राइब पर आपको फैक्ट बताता हूं फिर आप मुझे पर आपको फैक्ट बताता हूं पर आपके माने सदश हो के दें यो श्रदन पारोग निलगा है छो भी आपके माली सचर आपके एंगा, मैं रुकत वहुं पर आपके city लिए उनको बोले जी जीए उनको बोले outta m वो बताये आपलाए, मैं बताओंगा defyker sir, one second defyker sir, मैं आको बताता हूँ, जो ब्रमालो मैं speaker sir, मैं आको बताता हूँ sort.. स्टिकर, सर हएग क्या? वहाँ पे सर मुझसे मिलने एक फार्मर का डेलगेसिन आया मुझे बताया गया कि फार्मर के डेलेगेसिन को अंधर नहीं आने देंगे मैं उन से मिलने जब गया कब उनको अंदर आने गया था सर्य फैक्त है अब पता नहीं कोई miscommunication होगा वो अलग बात है बट फैक्ट यहे कि जब मैं मीडिया के साथ वहां गया तब गरवाजे पार्लमेंट के संसत के उनके लिए खुले उससे पहले वो बंद थे और यह आप उनसे भी पूछ लीजे सब प्लीज प्लीज नो फ्लीज उनसे अंदर लेकिन उसमें एक सदन की मर्यादा का उलंगन हुआ कि कभी सदन में मानिस सदश्य के अलावा दूसरा कोई वेक्ती बाइट नहीं दे सकता और हाँ और आपकी मुझे कि मुझे बाइट दी यह किलेर करना चाहता हूं सर यह टेक्निक एलिटी है सर यह मुझे बालूम नहीं थी बट सर प्लेज नौ आप मत बोलिये आपके नेता बोल रहे हैं तो स्पीकर सर यह आपको बेटे-बेटे सब्सक्राइब कर रहे हैं हमारा एक्सपेक्टेशन था कि जो अंदाता है जो सरकार से सिर्फ एक चीज मांग रहा है लीगल गैरंटीड मेंस्पी हमें लगता था कि यह कोई बड़ा काम नहीं है यह इतना बड़ा काम नहीं है हमें लगता था कि अगर सरकार बजेट में इसका प्रोविजन कर देती अगर बजेट में इसका प्रोविजन कर देती तो जो हमारे किसाने जो चक्रविव में आपके चक्रविव में फसे हैं वो निकल पाती यह हमारी थिंकिंग थी मगर मगर आपने नहीं किया तो मैं यहां इंडिया गडबंधन के तरफ से गैरंटी देता कि हम यह काम करके दिखा देंगे जो आपने अपने बजट में नहीं किया वो मैं हिंदुस्तान के सब किसानों से कहना चाहता हूं गैरंटीड लीगल MSP हम इस सदन में पास करके आपको देंगे स्पीकर सर जो मिडल क्लास है सर वो प्रधान मंत्री को अच्छी बात हो लो आप बेठे बेठे चिपनी आप मत करो तो वो भी करेंगे आप आप मत करो मैं सब शालेंगर प्लीज थीर चिपनी करेंगे आप प्लीज मानेगर सर अबिडल क्लास जो है वो शाहिद इस बजट से पहले प्रधान मंत्री को सपोर्ट करता था जब प्रधान मंत्री ने कोबिड के समय उनसे थाली बजवाई थी तो उननों देंद दबा कर थाली बजाए है धार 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 धा एक चुरा पीठ में मारा, दूसरा चुरा चाती में एक इधर मारा और एक इधर मारा इंडेक्सेशन जो आपने कैंसल की, वो पीठ में चुरा था और जो capital gains tax आपने बढ़ाया, वो चाती में चुरा था आपने long term capital gains tax को 10% से 12.5% किया यहाँ चाती मारे, यहाँ चुरी मारे और short term को 15-20% चुरी मारे दुख की बात है, मगर इसमें एक इंडिया गरवन्दन के लिए एक hidden benefit है middle class अब आपको छोड़ने जा रही है और इस side आ रही है तो मेरा कहना है, जहाँ भी आपको मौका मिलता है आप चक्रीवीव बना देते हैं एक chance मिलता है आप चक्रीवी बना देते हो, हम चक्रीवी तोड़ने का काम करते हैं हमारे budget में किसान का कर्दा माफ हुआ चक्रीवीव तोड़ा मन रेगा हुआ चक्रिवीव तोड़ा तो हम चक्रिवीव तोड़ने का काम करते हैं आप चक्रिवीव बननाने का काम करते हो आप चाहते हो कि हिंदुस्तान छोटे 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 खांचों में रहे और हिंदुस्तान के गरीब लोग सपना ना देख पाएं सिर्फ अधानी और अम्बानी क्या सर कैसे बोलू सर मानने सदशे एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट पीकर सर तो अगर मैं आप से सवाल पूछना जाता हूँ सवाल मच दो पूछ सकते हूँ सौरी सर तो सर में फिर मैं सभाडें हैं तरी ओर फॉरिया अब नाम ने ले सता तो कुछ तो कहना बढ़े गांसा थ्री और फौर के लिटार और को यह अपने आपके माने सदेश को बता दे क्यों लिखके चिट्टी के गए गए मुझे अर्याना के पूर्ध मुख्यमात्री पर जब एस्पदार के अत्रबर्द करते हैं हर्याना के पूर्ध मुख्यमात्री के जंदात्ग पर हमब आपने चिट्टी बेजी एक पूर्ध मुख्यमात्री को आप जोड़ना चाहते हैं एक किसा नेता हर्याना के आप उन पर के बागुद को यह आपको बोलने जा रहे हैं यह आपको बोलने जा रहे हैं आप से मेरी यह अपेक्षा है आप से सदन के आप परतिपश के नेता है यह सदन की अपेक्षा रहती है कि हम सदन का डेकोराम डिसीपिन और उसको बढ़ा के रहे हैं इसलिए आप जो विशे रखे है वो नियम परक्रिया में रखे हैं इन लोगों के, इनका इंडिकेशन कैसे दूने सर, आप मुझे बता दीजी सर, कोई दूसरा तरीका हो सर, नाम नहीं लेने हो, तो कोई और तरीका देजी सर, अच्छा, एक प्रिट, एक प्रिट, एक प्रिट, आप ग्यान मत बाटो उनको, वो ग्यानी है, अच्छा कर रहा हूं, कि आप कम से कम नियम परक्रियाओं की पालना करेंगे, सदन में आप प्र्तिपश्के नेता है, यह अपेश्चा आप पर किसने का स्लेज बेठिया है, जानते हो पाइंट ओडर क्या था बाता है, जानते हो पाइंट ओडर क्या है प्लीज बेठो, तुमारे नेता बोल रहे है, पाइंट ओडर फ्लीज, स्पिकर सर, एक नेट प्लीज, बैठिये, स्पिकर सर, ये जो लोग हैं सर, ये हिंदुस्तान के इंफ्रस्ट्रक्चर को बिजनस को कंट्रोल करते हैं सर, इनके पास एरपोर्ट हैं, टेलेकॉम का सिस् अब रेल्वेस में जा रहे हैं, अब रेल्वेस में जा रहे है, हुद करते हैं, सर इनके पास फिरा खला थन पर झॉनो, इनके पास, हिंदुस्तान का पुरा भ्धन का पлनौपली है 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 सर इनके पास हिंदुस्तान के धन की मनौपीलि है तो सर मैं समझ नहीं पा रहा हूँ इनके बारे में में इंडिकेट कैसे करूं इनके बारे में बोलना पड़ेगा से अगर आप हमें कहो, कि इन दोनों के बारे में आप बोली नहीं सकते, तो वो तो अमारे एकसेप्टिबल ही नहीं है, हमें तो बोलना है, अब आप चाहते हो कि नम ना ले तो कोई और सिस्टम दे दीजे हमें, आपके शंचिदी कारेमाधर, I understand, sir. शंचिपनी कर रहा है, वो बेटकर चिपनी कर रहा है, कोई संदश्य खड़ा, यही आपको धिश्टर्बेंस कर रहा है, समस्य अबूरा, राउल गांदी जी, आपके नी बोने हैं, राउल गांदी, श्पीकर सर, मैं समझता हूँ, मंत्री जी को, अदानी जी और रंबा, A1 and A2 की रक्षा करनी है, मैं समझता हूँ, no problem, वो सर, उपर से ओडर आया है, सर, मैं समझता हूँ, मैं समझता हूँ, मैं सक कोई किपनी नहीं करूँ, सर, he is permitted, sir, he is permitted to defend them, sir, it is a democracy, sir, he can defend them, we allow him to defend them, sir, A1 and A2, sir, मैं समझता हूँ, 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 मैं समझता I will respond to that sir. Sir, if when we raise our hand, and ask for the Prime Minister and the Ministers to yield, they yield, we will yield every time . The moment you yield, I guarantee you, we will yield. In fact I'm ready, I am ready speaker sir, I am ready ! सब्सक्राइब देखिए आप सभी लोग आप पतीबस के नेता को डिस्टर्बिंस कर रहे बार बार आप डिस्टर्रबेंस कर रहे है वेनुकोपाल जी सम्जार डिस्टर्बेंस कर रहे है आप नोट कर लीजिए ये जोजना देश में तकरिबन 73% तलिप, आदिवासी और पिछड़े वर के लोग है और ये हिंदुस्तान की में शक्ति हैं, स्ट्रेंथ है और सचाई है कि इनको कहीं भी जगे नहीं मिलती है, इनको बिजनेस में जगे नहीं मिलती है, इनको कॉर्परेट इंडिया में जगे नहीं मिलती है, इनको सरकारों में जगे नहीं मिलती है एक मिट एक मिट एक मिट प्रतिपश्किर एक मिट एक मिट मैंने पहले भी आप से अपिक्शा की थी अब आप प्रतिपश्किर नेता हैं सविधानिक दाहित्मों पर है तुम में मिट फोटो बखा जब अपको अपलाइज के बिखे रहा है आप पर्तिपर्श के नेता है तो मेरी अपिक्षा रेती है कि आप सदर की मर्यादा को रहे हैं सर जब भी मैं उसको हटाना चाहता हूं मुझे यह करना है सर वह अटो जगो तो आगी किया डर्रेज़ फोतो से प्टो से सदर इस फोस्टरण नहीं आने दुगा गलत तरीका है नहीं आने देंगे पोस्टर नी लरा देंगे सदन में तर्फोत तरीका एंगी तो आप पर्मिशन लेकर पूज़दें लेकर पर्मिशन ने अचारह बड़ी साहर इसमें ये जो बजट का जो हलवाए सरिय बट रहा है और इस फोटो में सर मुझे एक OBC अपसर नहीं दिख रहा एक अदिवासी अपसर नहीं दिख रहा एक दल्यत अपसर नहीं दिख रहा है मुझे यह हो क्या रहा है सर सर देश का हलुआ बट रहा है सर और इसमें 73% का एक ही नी सर यह आप लोग हलुआ खा रहे हो और बाती देश को हलुआ मिली नी रहा है ठीका सर 20 लोगों 20 अपसरों ने बजट को त्यार किया हमने पता लगा है 20 अपसरों ने उनके नाम मेरे पास है अगर आप नाम चाहते में दे दूँगा 20 अपसरों ने हिंदुस्तान का बजट त्यार किया है मतलब हिंदुस्तान का जो हलुआ है 20 लोगों ने बाटने का काम किया है अब अब speaker sir 20 लोगों में से 90 % लोगों में से 90 % लोगों में से सर्फ दो हैं एक minority और 1 OBC और इस photo में एक भी नहीं है मतलब photo में आपने पीचे कर दिया photo में photo में तो आने नहीं दिया कोई नहीं आ सकता और मैं मैं चाहता था कि budget मे जाती जनगरणा की बात उठे जो पूरा देश चाता है 90% हिन्डुस्तान जाती 95% जाती जनगरणा चाता है कौन चाते हैं? दलित चाते हैं आदिवाजी चाते हैं पिच्छडा वर्ग चाता है गरीब जनेरल कास के लोग चाते है Minority चाते हैं, सब चाते हैं क्योंकि सब लोगों को ये पता लगाना है कि हमारी भागीदारी कितनी है हमारी हिस्सेदारी कितनी है मगर सर मैं देख रहा हूं सर सरकार हलवा बाठती जाती है बाठती जाती है और बाठता कौन है वो ही 2-3% लोग और बठता किसको है वो ही 2-3% है और बाठ की हिंदुस्तान 90% हिंदुस्तान लेक्ट Finance Minister मुस्कुरा रही है तमाल की बात है ये हसने की चीज नहीं है मैटम ये हसने की बात नहीं है ये जाती जन गरना है ये जाती जन गरना है इससे देश बदल जाएगा सर आपको सर यह सर सर यह जो कमल सर जो रनालр उसको चक्र व्यू को पदमव्यू भी कहा जाता है सर जो पदमव्यू वाले है इनको गल्वद फहिमी है यह सोचते हैं कि देश के युवा और वो जो आपका चक्रू भी हुआ उसको फोड के फेक देंगे फेकने वाले हैं पहला कदम इंडिया गटवंदर ने लिया आपके प्रधानमंंत्री की कॉन्फिजंस को हमने उड़ा दिया मतलब आपके प्रधानमंत्री भाटशन में आई नहीं पा रहे हैं और मैं आपको अद्वान्स में बता देता हूँ, मेरे बाचन में कभी नहीं आएंगे अब सर मैं, अरे, सर इसमें क्या गलती है सर, एक बाद बताईगे सर, सर, तो जो पद्मिवी वाले लोग हैं सर, जो कमल फॉर्मेशन वाले लोग हैं, उनको हिंदुस्तान का नेचर नहीं समझाया हिंसा, नफरत, हिंदुस्तान का नेचर नहीं है, चक्रव्यू हिंदुस्तान का नेचर नहीं है हें वें हिसन्दूस्तान की नेचरह अलग है हिंदूस्तान के नेचर के बारए मैं आपको बिनाना चाहता हूं हर धर्म में चक्रविउ के खिलाफ फोर Rights एंब हर डर्म में मनने कर्बान सोधस्य आप जाने ओ हिंदू देंहुज में हिंदू Geral未 चक्रिवीव का ओपिजिट के होता है जानते हो आप चेर को इड्रेश्ट मैं बताता हूं सर शिव की बारात होती है सर शिव की बारात में कोई भी आ सकता है किसी भी धर्म का कोई भी व्यक्ति आ सकता है बारात में आ सकता है नाच सकता है गा सकता है अपना सपना देख सकता ह सर, गुरु नानक जी, सिखों की बात करी जाए, तो सेवा करने से किसी को नहीं रोका जा सकता है, लंगर से किसी को पहार नहीं भेका जा सकता है, सर इसलाम में कोई भी मस्ज़िद में आ सकता है चर्च में कोई भी घुश सकता है संगा में कोई भी आ सकता है सर मगर इनके चक्रव्यू में सिरफ छे लोग हैं सर तो यह लड़ाई शिफ की बाराथ और चक्रव्यू के बीच में है हम चक्रव्यू तोड़ते हैं हम चक्रव्यू तोड़ने का काम करते है मनरेगा, हरीकरांती, आजादी, कॉंस्टिटूशन ये चक्रव्यू को तोड़ने के काम है इससे देश में खुशी आती है दर मिठता है, कॉंफिडन्स आती है आप पद्मव्यू चक्रव्यू बनाने का काम करते हो चक्रव्यू शिव की बरात को हरा ही नहीं सकता है आप अपने अतियास को देखिए, आप अपने आपको हिंदू कहते हो आप हिंदू कहते हो, आप हिंदू धर्म को समझते नहीं हो आप चक्रवियू बनाने वाले लोग हो आपका हिंदे बोगस बोगस खिकर सर तो अंज में एक हैना चाहता हूं अब शान्त हो जाए खतम कर ला हूं सर जबराईये मत दरो मत दरो मत खिकर सर कुछ महीने पहले सर जो आपने चक्रवियू स्पिकर सर जो चक्रवियू बनाए गए है नहीं ने कोई अपमान ने किया मैंने कोई अपमान ने किया मैं कर नहीं सकता कभी जिन्दगी भर मरने तक मैं अपमान ने कर सकता क्या बात कर रहे हो आप क्या बात कर रहे हो सर तो आपने ये चोटे-चोटे चक्रव्यू बना रखे हैं मैं इनको समझने की कोशिश करता हूँ अपने चोटे से तरीके से कुछ कुछ महीने पहले मैं 6-7 गंटे बड़ाईयों के साथ काम किया वहां विश्व करमा जी थे कि उनसे मैंने एक सवाल पूचा मैंने उनसे कहा कि आपको किस चीज से दुख होता है किस चीज से आपको दर्द होता है उन्होंने मुझे कहा राहूल बात सुनिये आपको समझ आ जाएगी बात सुनिये समझ एई sir इंटरप कर रहे हैं आप इतना इंटरप करते हो और पेटे पेटे, आप तो पुरे बाशन में वेल में आजाते हो, सवाल करते हो इंटरप करने का तो मैंने विश्वय कर्माजी से पूछा कि आप यहां सानों से बढ़ाई का काम कर रहे हो आप सानों काम पूरे देश में अगर आप देखोगे मिलेंगे, डूड़ो आपको अपने घर में नहीं मिलेंगे, पूरे देश में मिलेंगे, डूड़ो जाए तो मैंने उनसे पूछा अविश्व कर्माजी आपको दर्द किस बात का होता है, दुख किस बात का होता है अगर कहा, वो मुझे अच्छा नहीं लगा, वो मुझे अच्छा नहीं लगा, मगर कहा, सचाईए, तो उसने कहा, राहूल जी, मुझे दुख इस बात का होता है, मुझे दुक इस बात का होता है कि मैं ये टेबल बनाता हूँ मगर जिस शोरूम में ये टेबल रखी जाती है उस शोरूम में मैं अंदर जा ही नहीं सकता हूँ कुछी दिन पहले सुल्तानपूर के रास्ते पे मैं एक भाई के साथ मोची भाई के साथ बेठा उससे मैंने यह सवाल पूछा आपको दुख किस बात का होता है कहता है राहूल जी मेरा सम्मान सिर्फ मेरे पिता ने किया था और किसी ने नहीं किया तो मेरा कहना है सर ये जो आपने चक्रवियो बनाया है इस चक्रवियू से करोणों लोगों को नुकसान हो रहा है दर्थ पहुच रहा है और हम इस चक्रवियू को तोड़ने जा रहे हैं और तोड़ने का सबसे बड़ा तरीका जिससे आप लोग दरते हो कापते हो वो है जाती जंगरना और जैसे मैंने कहा था कि इंडिया गटबंदन गैरंटीड लीगल MSP इस सदन में पास करेगी वैसे ही मैं कह रहा हूँ आपको अच्छा लगे ना लगे जाती जंगरना इस हाउस में इस सदन में पास करके हम आपको दिखाएंगे कियों बेटे-बेटे टिपनि कर रहा है ये तूड जाएगा और मैं पूरा पिर यंडिया गटबंदन बिखालिएगा दनेबाद जैंक अभर आपके शब्दों को बोला मेना नाम लीए सर अगनी वीर पर विशेपर उन्हों नहीं कहां कि मैं सारे विशेपर चर्चा करने को तयार हुजै काम सर डिफेंस मिनिस्टर ने कहा कि मैंने अगनिवीर की बात उठाई सब पहले भी डिफेंस मिनिस्टर ने कहा था कि शहीद अगनिवीर परिवारों को कॉम्पनसेशन दिया गया है और उन्होंने कहा हाउस में कहा कि एक करोड रुपिया कॉम्पनसेशन दिया गया है मगर सर वो गलत था सर उस शहीद परिवार को इंशॉरंस दिया गया था कॉंपनसेशन नहीं दिया गया था सर मैं ये कहना चाहता हूँ सर ये सच है सर और सर भाशन के एक दम बाद सर कॉंपनसेशन दिया था सर ये सचाही है सर इसको कोई नकार नहीं सकता ही है, सचा ही है Hernandez